मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का 100 दिन पूरा हो चुका है और भारत सरकार के सभी मंत्री अपने विभाग की उपलब्धियां जनता के बीच रख रहे हैं। इस वक्त कानून मंत्री हमारे साथ जुड़ रहे हैं अर्जुन मेघवाल जी। सर, Times Now Navbharat पर आपका स्वागत है। अगर आपके मंत्रालय की उपलब्धियों की बात करें तो सबसे पहले तो आपने जो अंग्रेजों के जमाने के कानून थे उनको बदला, उसके अलावा और कौन-कौन सी उपलब्धियां हैं जो 100 दिनों में आपने अचीव की हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से आज के दिन की बधाई देना चाहता हूं। आज का दिन बहुत विशेष दिन है, विश्वकर्मा जयंती है। जितने भी हाथ से काम करने वाले लोग हैं उनके लिए आज बहुत बड़ा दिन है, चाहे वो लोहे का काम करते हों, चाहे लकड़ी का करते हों, सबके लिए। और दूसरा, हमारे प्रधानमंत्री जी का आज जन्मदिन है, जो विश्व के बहुत ही सर्वाधिक लोकप्रिय नेता हैं, उनका जन्मदिन है, उनको भी इस अवसर पर बधाई। तीसरा, आज पूर्णिमा भी है। और चौथा, प्रधानमंत्री जी के तीसरे कार्यकाल के 100 दिन भी पूरे हुए हैं और जिसमें बहुत से निर्णय डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस से जुड़े हुए हैं, जिससे पता चलता है कि डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस करने की जो रफ्तार है वो आने वाले समय में और तेज होगी।
जी।
इन, इन 100 दिनों में निर्णय भी बहुत अच्छे अच्छे लिए हैं उन्होंने। अगर हम बात करें, सबसे पहले उन्होंने साइन किए किसान सम्मान निधि पे, सीधा किसानों को पैसा गया। फिर कैबिनेट में फैसला आया कि 3 करोड़ जो गरीब लोग हैं जिनके घर नहीं है उनके घर बनेंगे। वो अर्बन और रूरल दोनों एरिया से जुड़े हुए थे। आपने सही कहा कि हमारे जो तीनों नए क्रिमिनल लॉज हैं वो 1 जुलाई 24 से लागू हुए, क्योंकि औपनिवेशिक काल के ये कानून थे। अंग्रेजों को चूंकि भारत के नागरिकों को दंड देना था, इसलिए आईपीसी, सीआरपीसी और ऐसी चीजें लेके आए। और नरेंद्र मोदी जी को न्याय देना है, इसलिए आईपीसी की जगह भारतीय न्याय संहिता, सीआरपीसी की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन एविडेंस की जगह भारतीय साक्ष्य अधिनियम लेके आए। और ये तीनों 1 जुलाई 24 से लागू भी हो गए हैं और बहुत अच्छी तरह से चलने। इसमें बहुत टेक्नोलॉजी का भी उपयोग हुआ है, एफएसएल का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ा, एफएसएल का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ा, ये भी इसी 100 दिनों में आ, काम हुआ है, पैसा मिला है। आप रोड का हो चाहे बंदरगाहों का विकास हो, अगर मैं मेरे मंत्रालय में बात करूं तो जो नोटरी का काम था वो हम मैनुअली करते थे।
जी।
आप मैनुअली एप्लीकेशन दो या आए इंटरव्यू होगा। अब ऑनलाइन कर दिया हमने, फॉर्म भी ऑनलाइन, इंटरव्यू ऑनलाइन, और उनका जो सर्टिफिकेट जाएगा वो, वो भी ऑनलाइन, उसको यहाँ दफ्तर आने की जरूरत ही नहीं है। तो ये गुड गवर्नेंस और डेवलपमेंट के लिए 100 दिन बहुत महत्वपूर्ण दिन है, वो जाने जाएंगे देश में।
अर्जुन जी, एक महत्वपूर्ण सवाल ये भी रहा है कि बीजेपी के मैनिफेस्टो का एजेंडा रहा है वन नेशन वन इलेक्शन। इसको लेकर आप लोगों ने कमेटी बनाई, कमेटी ने अपनी रिपोर्ट भी सबमिट कर दी है और कहा यह जा रहा है कि इसी सरकार में हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, तो इसको लेकर आप कुछ बताना चाहें।
देखिए, आपको जैसे जानकारी है कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति जी रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में एक हाई लेवल कमेटी बनी थी इसकी, मैं भी उसमें सदस्य था। बहुत इस पर चिंतन हुआ और एक रिपोर्ट जो है राष्ट्रपति जी को सौंपी गई, उस पर अध्ययन चल रहा है। और जैसे आपने कहा, निश्चित रूप से ये भारतीय जनता पार्टी के तो जो संकल्प पत्र है उसका पार्ट है ही, लेकिन एनडीए जो हमारे साथी हैं उनसे भी कंसल्टेशन प्रोसेस चल रहा है और जल्दी ही इस संबंध में सकारात्मक कदम हम उठाएंगे।
मेघवाल जी, आज एक बड़ा डेवलपमेंट हुआ है दिल्ली की सियासत को लेकर। Arvind Kejriwal जेल के अंदर थे, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया। जैसे ही उनको बेल मिली वो बाहर आकर इस्तीफा देते हैं और वो कहते हैं कि अब वो जनता की अदालत में जाएंगे। और इतने बड़े नेताओं को दरकिनार करते हुए आतिशी जो कि जूनियर हैं उनको दिल्ली की कमान सौंप दी, वो मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। तो ये जो फैसला लिया है aam aadmi पार्टी ने, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, आपके इस प्रश्न में दो तीन सवाल अप्रत्यक्ष रूप से जुड़ते हैं। जैसे तीन चार दिनों से हम देख रहे हैं कि ये जश्न मना रहे हैं aam aadmi पार्टी के लोग कि हमें सुप्रीम कोर्ट ने हमारे पक्ष में फैसला किया। क्या था जी इनकी, इनकी प्रे, इनकी अपील क्या थी? इनकी थी कि हमें अरेस्ट गलत किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, अरेस्ट आपको सही किया गया है। तो फैसला इसके पक्ष में क्या था? इनको बेल मिली है, तो बेल तो एक प्रक्रिया का हिस्सा है, ये कोई इक्विटल तो हो ही नहीं है। फिर भी पटाखे छोड़ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी पटाखे नहीं छोड़ने चाहिए, तो भी ये कहना मान ही नहीं रहे हैं, क्योंकि इनको व्यवस्थाओं में विश्वास ही नहीं है। और उसी श्रृंखला में ये जो नाम है ये जुड़ा हुआ है, जो अब वैसे तो इनका इंटरनल मामला है कि किसको CM बनावे वो जाने, लेकिन जिस तरह के समाचार सोशल मीडिया में आ रहे हैं उससे तो साफ-साफ जाहिर हो रहा है कि अफजल गुरु की फांसी गलत है।
जी।
इस दिशा में इनके पिताजी और इनके साथ जुड़े हुए लोगों ने वकालत की थी। उसी विचारधारा से जुड़ी हुई ये महिला दिल्ली की CM बनने जा रही है, ऐसा सोशल मीडिया से जानकारी मिल रही है।
मेघवाल जी, एक समय में स्वाति मालीवाल जो है Arvind Kejriwal की बेहद करीबी हुआ करती थी, उन्होंने ये आरोप लगाया है कि ऐसे व्यक्ति को CM बनाया जा रहा है जो कि संसद पर अटैक करने वाले लोगों का सपोर्ट करते हैं, राष्ट्रपति के पास दया याचिका उनके परिवार के लोग लिखते हैं, और atishi marlena जो पूरा नाम है ये एक डमी CM है और दिल्ली के लिए आज दुखद दिन है।
उनका भी सोशल मीडिया पे ट्वीट है और लोगों का भी है, और निश्चित रूप से दिल्ली की जनता आने वाले चुनाव में फैसला करेगी जी। दिल्ली में सुरक्षा चाहिए, दिल्ली में जो ये देश तोड़ने वाली ताकतें हैं उनका मुंह तोड़ जवाब दिल्ली की जनता देगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Arjun Ram Meghwal जी हैं जिनका ये कहना है कि जो देश को तोड़ने वाली ताकतें हैं उसका जवाब दिल्ली की जनता इस बार के विधानसभा चुनाव में जरूर देगी। वीडियो जर्नलिस्ट संजीव क्षत्रिय के साथ रविकांत राय, Times Navbharat, दिल्ली।